हेलो दोस्तों, यहाँ पे एक न्यू एप्लीकेशन आ चुकी है, CreditQuickCheck application. कैसे दोस्तों लोन अप्लाई करना है और दोस्तों इस एप्लीकेशन से लोन अप्लाई करने से पहले सिक्योर है कि नहीं है सारा कुछ आपको बताते हैं, रियल है कि फेक है ये भी आपको बताते हैं। दोस्तों लोन अप्लाई तो कर सकते हैं और लोन मिलेगा कि नहीं ये भी आपको देखना है। तो एप्लीकेशन के बारे में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी और इस एप्लीकेशन से लोन अप्लाई करना है कि नहीं करना है ये भी आपको मालूम चल जाएगा। दोस्तों एप्लीकेशन में बने रहिएगा और वीडियो में बने रहिएगा। एप्लीकेशन को कैसे यूज करना और दोस्तों अबाउट this app में इस एप्लीकेशन की कुछ सिक्योरिटी के बारे में जानकारी मिल जाएगी। दोस्तों चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब्ड, बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। इससे क्या होगा, जब भी मैं वीडियो बनाऊंगा सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। इस एप्लीकेशन का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों वहाँ से लॉगिन कर लेना या डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों आप देख सकते हो कि कन्फर्म का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जो कि कन्फर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पे कलेक्शन है और यहाँ पे दोस्तों अलाउ कर देना, जो भी परमिशन मांगेगा, जो भी परमिशन देना है दोस्तों। अलाउ करने के बाद यहाँ पे आपका प्राइवेसी अग्रीमेंट आपको देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो भी आपका फ़ोन नंबर होगा दोस्तों उससे लॉगिन करने के लिए बोले जाएगा, जो कि आपका फ़ोन नंबर यहाँ पे शो करेगा और उससे लॉगिन कर लीजिएगा। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे गेट क्रेडिट रिपोर्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो जनरल इन्फॉर्मेशन, आपका बेसिक इन्फॉर्मेशन लगेगा जो कि सबका रहता है बेसिक इन्फॉर्मेशन। और यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे आपका बेसिक इन्फॉर्मेशन में पहला स्टेप फोटो है, फ्रंट कैमरे से ओपन हो जाएगा। और दूसरा स्टेप आपका जैसे कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन और बैंक कार्ड का इन्फॉर्मेशन है, ये ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा। कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में जैसे कि इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर लगेगा, दो कॉन्टैक्ट नंबर, या तो अपना पेरेंट्स या तो आप एक कॉन्टैक्ट नंबर देख सकते हो। फीडबैक यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों। और यहाँ पे अगर आपको कोई और इशू होता है, जैसे कि इस एप्लीकेशन में कोई इशू होता है तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक नंबर भी दिया जाएगा जिससे थ्रू आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो, व्हाट्सएप पे बात कर सकते हो। एंड दोस्तों ये फीडबैक में है जो कि सर्विस दिया गया इस एप्लीकेशन में। तो यहाँ पे पहला स्टेप मैं क्लियर कर लेता हूँ, जैसे कि दोस्तों यहाँ पे अपलोड कर लेता हूँ अपना फ्रंट कैमरे से फ़ोटो। उसके बाद दूसरा स्टेप आप में यहाँ पे ओपन हो जाएगा, जैसे कि पैन कार्ड फ़ोटो फ्रंट। यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आधार कार्ड पैन कार्ड दोनों लगेगा, जो कि यहाँ पे पैन कार्ड यहाँ पे फ्रंट कैमरे से, जैसे कि फ्रंट आधार पैन कार्ड का यहाँ पे अपलोड होगा। तो सिक्योर रहेगा, सिक्योरिटी के साथ अपलोड करिएगा।